हेलो एवरीवन, आप सभी का star iq पे बहुत बहुत स्वागत है। आप सभी को राधे राधे प्यारे बच्चों, a very good evening to all of you. प्यारे बच्चों, लेके हाजिर हूं आप सभी प्यारे बच्चों के लिए पूरे अप्रैल महीने के हरियाणा करंट अफेयर। मैंने वैसे रिसेंटली एक 16 महीने के हरियाणा करंट अफेयर का एक सेशन लिया था, उसके अंदर मैंने आप लोगों को जनवरी 2020 से लेके और अप्रैल 2021 तक के हरियाणा करंट अफेयर पूरे 16 महीने के लगातार 12 घंटे लाइव रह के पढ़ा दिया था आपको, जिसे मैं आपका पूरा 12 घंटे का सेशन था वो आपका शाम सवा सात बजे से सुबह सवा सात बजे तक लगातार 12 घंटे मैंने बने रह के आपको पढ़ाया था। तो इसके अलावा भी कुछ बच्चों की ये डिमांड होती है कि सर जी ये है कि थोड़ा सेपरेट मंथली भी वीडियो बना दीजिए करें, और वैसे मैं बनाता भी हूँ, डेली वीडियो भी आती है, डेली के अलावा वीकली भी मैं ट्राई करता हूँ, पर वीकली ना हो पाए पर मैं मंथली जरूर ट्राई किया करता हूँ। तो ये मंथली वीडियो है, पूरे अप्रैल महीने के मंथली सेपरेट है, और इसके अंदर हम लोग को टोटल जो है वो सैंतालीस एमसीक्यू करने वाले हैं। टोटल इस पूरे महीने के सैंतालीस एमसीक्यू है आपके, ठीक है। आप सभी प्यारे बच्चों को राधे राधे, राम राम, नमस्कार, हेलो। सभी को बहुत अच्छा लगा होगा कल पूरे 12 घंटे का लाइव सेशन देख के। ये तो एक छोटा सा एक सेशन है, उम्मीद है कि आपको ये भी बहुत पसंद आएगा। बस आपसे छोटा सा रिक्वेस्ट है कि प्लीज आप लोग इस सेशन को लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा। अगर आप लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो वो भी कर दीजिएगा। और इस चैनल का जो है ना वो आपको मतलब इस चैनल के द्वारा जितने भी वीडियोस के पीडीएफ होते हैं या वीडियो से अपडेट होते हैं, अपडेट तो आपको टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएंगे, और पीडीएफ है वो मेरे star IQ education application पे कल 16 घंटे, कल जो 16 महीने वाला करंट अफेयर का वीडियो था या 12 मतलब घंटे का वीडियो था, उसका पीडीएफ भी मैंने अपने एप्लीकेशन पे अपलोड करवा दिया है टेक्निकल टीम को कह के, आप वहां से जो है उसे जरूर जो है याद कर लीजिएगा। तो चलो आगे बढ़ते हैं हम लोग। हाँ, इंपॉर्टेंट बात यही है कि आप लोगों को अगर मुझसे unacademy पे पढ़ना चाहते हो आप लोग एनसीईआरटी की क्लास, तो एनसीईआरटी की सीरीज unacademy पे चल रही है, और जो है आप लोग मुझसे unacademy पे पढ़ सकते हो। इस क्लास के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरा प्रोफाइल लिंक है, वहां पे जाइएगा, क्लिक कीजिएगा और मुझे वहां से ज्वाइन कर लीजिएगा। अनलॉक कोड है मेरा star iq, ये कोड यूज करने से आपको मेरी सारी क्लासेस बिल्कुल फ्री में दिख जाएंगी, ठीक है। कल शाम की क्लास है, सुबह 7 बजे है, ठीक है ना। और दूसरी बात है कल सात बजे और रात को 9 बजे, ये दोनों क्लास है आपकी, 7 बजे और 9 बजे ये दोनों क्लासेस हैं। इन दोनों क्लासेस को आप लोग जो है ज्वाइन कर सकते हैं। डेली क्लासेस होती है, डेली क्लासेस का शेड्यूल आपको मेरे टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगा, star IQ education मेरा टेलीग्राम चैनल है, यहाँ पे सारी अपडेट्स होती है, तो आप इसको जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा बच्चा। तो चलिए सभी को राम राम, राम राम पवन जी, राम राम, सभी को राम राम जी, ठीक है। अब हम लोग पढ़ते हैं और आगे जाते हैं, समझने की कोशिश करते हैं। अगर आप मुझसे एचसीएस वगैरह का टेस्ट सीरीज वगैरह भी पढ़ना चाहते हैं तो आप मेरा एप्लीकेशन जरूर याद कर लीजिएगा, ठीक है जी।
तो पहला हमारा एमसीक्यू है कि हरियाणा के किस जिले की पर्वतारोही शिवांगी पाठक विश्व की चौथी सबसे ऊंची चोटी माउंट लोहत्से पर चढ़ाई करने वाली है। जवाब दीजिए करें आप लोग, ठीक है ना। तो इसका सही आंसर क्या होगा डियर आपका? हिसार होगा, करनाल होगा, भिवानी होगा, झज्जर होगा। चार ऑप्शन आपके यहाँ पे हैं और इसमें से सही आंसर आप लोगों को कौन सा ठीक लग रहा है वो बताइएगा आप लोग, ठीक है ना। कि शिवांगी पाठक विश्व की चौथी सबसे ऊंची चोटी जिसका नाम है माउंट लोहात्से, इस पे चढ़ाई करने वाली है। तो प्यारे बच्चों ये कौन से जिले की है, जवाब दीजिएगा आप लोग, ठीक है ना। सही आंसर इसका कौन सा रहने वाला है? हिसार आपने जवाब दिया है, हिसार जवाब दिया है, बिल्कुल ठीक है, हिसार आपने जवाब दिया है। इस चोटी की ऊंचाई कितनी है? पिचासी सौ सोलह मीटर है। हालांकि ये सेपरेट वीडियो आपको बहुत इजी भी लगेगी क्योंकि कल सोलह महीनों में इसको इंक्लूड भी किया था मैंने। सैंतालीस क्वेश्चन है, फटाफट पूरे हो जाएंगे, जरूर दीजिएगा आप लोग, ठीक है। तो उसके बाद में आगे बढ़ते हैं हम लोग। पिचासी सौ सोलह मीटर तो हो ही गया आपका, और इसका मिशन दो महीने का है, नौ अप्रैल से शुरू होगी, एक जून तक जो है इनका मिशन चल, चलने वाला है। विश्व की चौथी सबसे ऊंची चोटी है जिसका नाम है माउंट लोहात्से, जो कि नेपाल में है। अगर मैंने नेपाल का जिक्र करना है तो नेपाल की राजधानी क्या है? काठमांडू है। नेपाल के प्रधानमंत्री का नाम केपी शर्मा ओली है, खड़ग प्रसाद शर्मा ओली है। नेपाल की राष्ट्रपति का नाम विद्या देवी भंडारी है। और नेपाल जो है ना, नेपाल एक हिंदू राष्ट्र है, पूर्णतः हिंदू राष्ट्र है, जो आज तक कभी किसी के गुलाम नहीं हुआ। विश्व की सबसे ऊंची चोटी भी नेपाल हिमालय का ही एक हिस्सा है जिसका नाम माउंट एवरेस्ट है, जिसको आप चोग लुगमा भी कहते हैं, या उसे आप लोग जो है माउंट एवरेस्ट, चोग लुगमा या सागर माथा के नाम से भी पुकारा करते हैं। That is the very important thing also आपको याद करने के लिए। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन क्या होगा उससे पहले आप लोगों को हिसार के बारे में भी जिक्र कर लेना है। हाँ, सार्क का भी हेडक्वार्टर है, one of the very important thing also. स्थापना कब हुई थी हिसार की भी? एक नवंबर उन्नीस सौ छियासठ को। क्षेत्रफल उनतालीस सौ तिरासी वर्ग किलोमीटर है। विधानसभा क्षेत्रों में हिसार, उकलाना, बरवाला, आदमपुर, हांसी, नलवा और नारनौद का नाम आता है जी। उपनामों में हरियाणा के स्टील सिटी, हरियाणा की मैग्नेट सिटी और मुगल साम्राज्य का स्वर्णिम पुल भी कहलाता है ये। उद्योगों में मैग्नेट उद्योग, जिंदल पाइप उद्योग, रविंद्रा पाइप उद्योग और सूती धागा मिल का भी संबंध है। अगले क्वेश्चन की ओर जाते हैं हम लोग, तो है कि हाल ही में मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने ग्रामीण सफाई कर्मचारियों को साढ़े बारह हजार रुपए की बजाय कितने रुपए देने की घोषणा की है? मुख्यमंत्री मनोहर लाल जी ने जो है अभी हाल ही में घोषणा की है, जो ग्रामीण सफाई कर्मचारी है, जो गांव में साफ सफाई करते हैं, उनकी जो है ना वो बारह हजार रुपए, साढ़े बारह हजार रुपए से बढ़ा दिया। कितना? चौदह हजार कर दिया, पंद्रह कर दिया, सोलह कर दिया या बीस हजार कर दिया। तो इसका सही आंसर प्यारे बच्चों क्या रहेगा आपका? इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या देने वाले हो आप लोग, बोलिएगा, फटाफट दीजिएगा। इसका सही आंसर चौदह हजार रुपए होगा आपका। ए ऑप्शन जो है इसका बिल्कुल ठीक रहेगा। अभी रिसेंटली जो है ना साढ़े बारह हजार पहले मिलते थे ग्रामीण सफाई कर्मचारियों को, और इनकी सैलरी अब बढ़ा दी गई है, और बढ़ा के कितनी कर दी गई है जी? चौदह हजार रुपए कर दी गई है।
पहली बात। लेकिन जो शहर में काम करते हैं उनको पहले कितने मिलते थे? उनको पहले पंद्रह हजार रुपए मिलते थे, अब कितने मिल गए हैं? उनको सोलह हजार रुपए मिलने लग गए हैं। एक बात और है कि घर पे अगर मुख्यमंत्री ने यह भी घोषणा की है कि अगर कोई सफाई कर्मचारी है, ड्यूटी पे है, ड्यूटी पे कोई मर भी जाता है तो उनको पांच लाख रुपए का बीमा कवर दिया जाएगा सरकार की तरफ से। लेकिन हो सकता है वो सफाई कर्मचारी घर पे ही कोई सामान्य मौत से मर जाए, तो ऐसी मौत के ऊपर भी दो लाख रुपए का जो है उसको बीमा कवर दिया जाएगा, प्रधानमंत्री सुरक्षा योजना के तहत दिया जाएगा। इस पॉइंट को भी आप लोग याद कर सकते हो। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन हमारा क्या होगा कि हाल ही में सी एम आई ई यानी कि centre for monitoring Indian economy, C M I, centre for monitoring Indian economy, जिसका हेडक्वार्टर मुंबई में है, इसके अकॉर्डिंग, इसके आंकड़ों के अनुसार हरियाणा के अंदर जो है कितने प्रतिशत की बेरोजगारी दर दर्ज की गई है? भाई हरियाणा में कितने परसेंटेज की बेरोजगारी दर जो है वो दर्ज की गई है? तो इसका सही आंसर क्या रहने वाला है आपका? एक ऑप्शन है आपका बाईस पॉइंट एक परसेंटेज है, ठीक है, दूसरा ऑप्शन है अट्ठाईस पॉइंट एक परसेंटेज है, तीसरा ऑप्शन है साढ़े चौदह परसेंटेज है और चौथा ऑप्शन है बारह पॉइंट आठ परसेंटेज है। आप सभी प्यारे बच्चों को राम राम, राधे राधे। मेरा आपसे लिटिल बिट छोटा सा रिक्वेस्ट है, फटाफट आप लोग आंसर दीजिएगा, पढ़ाई कीजिएगा। मुझे पढ़ने वाले बच्चे बहुत पसंद है, चीजों का डिटेल लिखिएगा तो ज्यादा अच्छा है। व्हाटएवर आपका कोई डाउट रहता है, कोई सवाल मुझसे पूछना है तो आप मुझसे अभी लाइव सेशन में पढ़ते टाइम पे प्लीज ना पूछें, यहाँ से थोड़ा मिसमैचिंग होता है पढ़ाई के टाइम पे पढ़ाई। आप मुझे व्हाट्सअप कर सकते हैं nine four six eight one seven three zero two nine, यहाँ पे आप मुझसे कोई डाउट पूछ सकते हैं। आपका कोई डाउट रहता है तो मैं जरूर जब भी टाइम लगेगा मैं आपको रिप्लाई अवश्य करूंगा इसका, ठीक है ना डियर। और मेरे टेलीग्राम चैनल पे भी आप लोग मुझसे बात कर सकते हैं, star iq education करके मेरा टेलीग्राम चैनल है, आप मुझसे यहाँ पे बात कर सकते हैं। फिलहाल आप लोग मन से पढ़ाई करिएगा, दिल से पढ़ाई करिएगा और ये उम्मीद रखिएगा कि ये चीजें आपको याद हो जाए, समझ में आ जाए, कभी भी सवाल आए तो आप लोग जरूर जो है इसका आंसर भी दे पाए प्यारे बच्चों। इसका सही आंसर क्या रहने वाला है? इसका सही आंसर मेरे प्यारे बच्चों रहने वाला है अट्ठाईस पॉइंट एक परसेंटेज रहने वाला है, बी ऑप्शन सही रहेगा। अच्छा सर, हरियाणा का ये आंकड़ा है, ठीक है, लेकिन अगर बात की जाए बेरोजगारी दर शहरों की कितनी है और गांवों की कितनी है, तो शहरों की बेरोजगारी दर जो है वो कितनी है, सात पॉइंट दो प्रतिशत है। लेकिन गांवों की बेरोजगारी कितनी है सर? गांवों की है छह पॉइंट तीन परसेंटेज दर्ज की गई है। यहां से इस चीज को भी आप याद रखना। सर और की बात की जाए जैसे असम की कितनी है, तो सबसे कम असम की है, केवल वन पॉइंट वन परसेंटेज है। यहां से इस चीज को भी आप लोग जरूर याद रख के चलिएगा। Centre for monitoring Indian economy है, इसका हेडक्वार्टर तो मैंने आप लोगों को बता ही दिया है कि मुंबई में है और इसकी स्थापना कब हुई थी, इन द ईयर ऑफ 1982। अगले सवाल की ओर जाते हैं हम लोग। तो हाल ही में हरियाणा के किस जिले के कॉमेडियन सुनील ग्रोवर को निर्मल पांडे पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? सुनील ग्रोवर को निर्मल पांडे पुरस्कार से सम्मानित किया है, ये कौन से जिले से हैं? पहला ऑप्शन आपका सिरसा है, दूसरा है रोहतक है, तीसरा है करनाल, चौथा है सोनीपत।
सुनील ग्रोवर को आप लोग बहुत अच्छे से जानते होंगे। सुनील ग्रोवर जो है ये रहने वाले हैं सिरसा के। एक्चुअली इनका जन्म जो है वो सिरसा के मंडी डबवाली में हुआ है। इनको अभी रिसेंटली जो है वो अंतर्राष्ट्रीय थिएटर डे से पहले ही उत्सव सेलिब्रेट किया गया। इंटरनेशनल थिएटर डे हर साल सेलिब्रेट किया जाता है। कब किया जाता है? 27 मार्च को किया जाता है। ये याद कर लेना, 27 मार्च को विश्व रंगमंच दिवस सेलिब्रेट किया जाता है। दुनिया भर में थिएटर डे या थिएटर की चीजों को बढ़ावा देना, थिएटर की तरफ थोड़ा सा लोगों को जागरूकता देना, इसी के लिए डे जो है वो सेलिब्रेट करते हैं। और अभी तो मैं कहूंगा विख्यात है कॉमेडियन सुनील ग्रोवर, और इनका जन्म जो है वो कहाँ हुआ है? आ, इनका जन्म हुआ है हरियाणा के मंडी डबवाली के अंदर हुआ है। अगले क्वेश्चन की ओर जाइए आप लोग। हरियाणा सरकार द्वारा इमरजेंसी बजट की सीमा कितनी तय की गई है? मतलब देखो बजट अलग होता है, लेकिन इमरजेंसी बजट, बजट का मेरा एक सेपरेट वीडियो है, कितना बजट किसने किया, क्या है क्या नहीं है, एक डेढ़ घंटे का एक अलग से सेपरेट वीडियो है। अगर आपने नहीं देखा है तो आप star iq चैनल को विजिट कीजिएगा और वहां पे आपको ईजिली एक सेपरेट वीडियो मिल जाएगा। फॉलो कर लीजिएगा चैनल को, पास में बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा सब्सक्राइब करके, ताकि आप लोगों को मेरी नित्य नियम अपडेट्स मिलती रहे रेगुलर। तो हरियाणा सरकार ने इमरजेंसी बजट की कितनी सीमा तय की गई है? तो इमरजेंसी बजट की हरियाणा सरकार ने सीमा जो है वो तय की है डियर 200 करोड़ से लेके 1000 करोड़ की, यानी कि बी ऑप्शन जो है इसका हमारा वो बिल्कुल ठीक रहने वाला है। ये इमरजेंसी बजट की सीमा तय की गई है। सिंपल, बहुत सिंपल सवाल है याद करने वाला। हरियाणा सरकार द्वारा पंचायती राज में उत्कृष्ट कार्य करने वाली महिलाओं की सफलता को किस पुस्तक के माध्यम से दर्शाया जाएगा? अब देखिएगा क्या है कि वैसे तो देखा जाए तो पिछले साल 2020 का नवंबर 2020 का करंट अफेयर था, जब मानसून सेशन आया था, उसमें हरियाणा सरकार ने ये घोषणा कर दी थी कि हरियाणा में महिलाओं को जो है वो 50% आरक्षण दिया जाएगा। हरियाणा के अंदर महिलाओं को 50% का आरक्षण दिया जाएगा। 50% का आरक्षण का मतलब क्या है? 50% के आरक्षण का मतलब यह है कि भाई जो है जितने पुरुष बार, मतलब ओड इवन का फॉर्मूला टाइप से, एक बार पुरुष है एक बार महिला, इस टाइप से फॉर्मूला लागू कर दिया हरियाणा ने। लेकिन जो अब तक हरियाणा की ग्रामीण में या गांव गांवों के अंदर या जिला परिषद में, ब्लॉक समिति में, जहां जहां पे महिला पंच है, सरपंच है या जिला पार्षद है और उन्होंने बहुत अच्छा काम किया है, तो उनके बेस्ट काम के लिए एक किताब है और उस किताब में उनकी कहानियां लिखी जाएगी। उनके द्वारा किया गया बहुत बढ़िया काम है वो लिखा जाएगा। और कौन सी के अंदर लिखा जाएगा भाई? आपका सफलता की कहानी किताब है। ए ऑप्शन जो है इसका हमारा वो बिल्कुल ठीक रहने वाला है सक्सेस स्टोरी के अंदर। बस इतना ही आपको याद रखना है। अगले सवाल की ओर पहुंच जाओ आप लोग। हाल ही में किसे किंगडम ऑफ टोंगा का कॉमनवेल्थ वोकेशनल यूनिवर्सिटी द्वारा मानद उपाधि से सम्मानित किया जाएगा? Kingdom of Tonga Commonwealth vocational university द्वारा मानद उपाधि से सम्मानित किया जाएगा डियर नवीन नागपाल को। ए ऑप्शन जो है इसका हमारा वो बिल्कुल ठीक रहेगा, नवीन नागपाल को किया जाएगा। ठीक है, क्यों किया जाएगा? क्योंकि इन्होंने मल्टीपल टाइम ब्लड डोनेट किया है, इसी वजह से ही।
ये कितनी बार, 90 बार जो है ब्लड डोनेट कर चुके हैं। और ये किंगडम ऑफ टोंगा यूनिवर्सिटी है ना, इस यूनिवर्सिटी के वीसी का नाम डॉक्टर केसी माटू ही फोनुआ है, केसी माटू ही फोनुआ है। इन्होंने इनको मानद उपाधि से सम्मानित करने के लिए एक लेटर जारी किया है अभी रिसेंटली। अच्छा जी, ये डबवाली के रहने वाले हैं हरियाणा के, और डबवाली के पहले ऑर्गन डोनर भी है, इस पॉइंट को भी आप लोग याद कर लेना जी, ठीक है जी। सर प्लीज टेलीग्राम चैनल पर पीडीएफ दो। नहीं डियर अमृत, ऐसा पॉसिबल नहीं है। पीडीएफ केवल और केवल मेरी एप्लीकेशन पे मिलेगा, जिस एप्लीकेशन का नाम है star iq education, ठीक है, star iq education पे मिलेगा डियर आपको। इस महीने का ये मंथली करंट अफेयर भी आपको मेरे चैनल, अ, अभी मेरे आपको इसको मिलेगा एप्लीकेशन पे, और जितने भी मेरे द्वारा पढ़ाए गए सभी लेक्चर्स हैं उनमें से हरियाणा के सभी पीडीएफ मेरे एप्लीकेशन पे मिलेंगे, नेशनल के और बाकी सभी पीडीएफ एनसीईआरटी वगैरह है उन सभी के पीडीएफ मेरे आपको मिलेंगे, कहाँ पे, टेलीग्राम पे मिल जाएंगे। लेकिन हरियाणा के केवल और केवल जो है मेरी एप्लीकेशन पे मिलेंगे ड्यू टू प्रोटोकॉल्स, और मुझे प्रोटोकॉल्स फॉलो करना बहुत पसंद है डियर, ठीक है डियर। तो चलो आगे बढ़ते हैं हम लोग। इसका अगला क्वेश्चन हमारा क्या रहने वाला है, सतासठवें नेशनल फिल्म अवार्ड में किस बेस्ट, किसे बेस्ट हरियाणवी फिल्म चुना गया है, किसे बेस्ट हरियाणवी फिल्म जो है वो चुना गया है भाई बताइएगा। तो बेस्ट हरियाणवी फिल्म चुना गया है छोरियां छोरों से कम नहीं। सी ऑप्शन जो है इसका हमारा वो बिल्कुल ठीक रहेगा, छोरियां छोरों से कम नहीं, ठीक है, तो इसका सी ऑप्शन जो है बिल्कुल ठीक रहेगा। और आईपीएस अधिकारी बन के एक लड़की है जिसका मतलब इस मूवी में ऐसा कुछ दिखाया गया है कि बहुत सारी परिस्थितियों के बावजूद भी जो है एक लड़की है, उस लड़की ने जो है बड़ी लगातार मेहनत करके आईपीएस अधिकारी बनी, और आईपीएस अधिकारी जो है ना, आईपीएस अधिकारी बन के जो है ना उसने अपना नाम रोशन किया। पीडीएफ पेड है क्या सर? हाँ जी डियर, पीडीएफ पेड है डियर इसका, ठीक है ना। मंथली पीडीएफ भी और छह महीने का भी, सोलह महीने और साल का भी, आप उन सभी को चेक कर सकते हो star iq एप्लीकेशन पे जाके डियर। चलो अगले सवाल की ओर बढ़ते हैं हम लोग। तो हरियाणा के किस जिले में सलाहेड़ी में गवर्नमेंट महिला कॉलेज का नाम बदलकर शहीद lieutenant Kiran Shekhawat government college for women Salahedi किया गया है? शहीद lieutenant Kiran Shekhawat government college for women किया गया है जी आपका, ठीक है जी। तो इसका सही आंसर क्या रहेगा आपका, ठीक है, इसका सही आंसर रहेगा आपका बेटा नूह रहेगा, ठीक है ना। डी ऑप्शन जो है इसका हमारा बिल्कुल ठीक रहेगा। Thank you Yudhvir जी, ठीक है, तो डी ऑप्शन इसका सही रहेगा और Kiran Shekhawat government college for women किया गया है, बस इतना ही आपको याद रखना है, ये इनके नाम पे ये जो है कॉलेज का नाम किया गया है भाई। नूह के बारे में बात करते हैं हम लोग, ठीक है। तो 4 अप्रैल 2005 को जो है ना इसकी स्थापना हुई थी। इसका क्षेत्रफल 1507 वर्ग किलोमीटर है। विधानसभा क्षेत्रों में नूह, फिरोजपुर और पुन्हाना का नाम आता है भाई, ठीक है। और इसका पुराना नाम मेवात और सत्यमेवपुरम है, इस बात को भी आप याद रखिएगा।
अगला क्वेश्चन क्या कहता है कि टोक्यो ओलंपिक में अब तक हरियाणा के अंदर कितने खिलाड़ियों ने ओलंपिक कोटा हासिल कर लिया? तो टोक्यो ओलंपिक में अब तक जो है ना वो इस ऑप्शन के अकॉर्डिंग तो 10 रहेगा, लेकिन प्लस 2 और कर दो, टोटल 12 खिलाड़ियों ने जो है वो ओलंपिक कोटा हासिल कर लिया। आ, मतलब ए ऑप्शन कहिए या 12 खिलाड़ी कहिए। कौन कौन से खिलाड़ी हैं जी? एक तो अमित पंघाल है, बॉक्सिंग में ही है, मनीष कौशिक है, विकास यादव है, पूजा बोहरा है, शूटिंग में मनु भाकर है, यशस्विनी देसवाल है, अभिषेक वर्मा है और संजीव जो है ना वो राजपूत है। कुश्ती में बजरंग पूनिया है, विनेश फोगाट है और एक लड़की है जींद की रहने वाली जिनका नाम है अंशु मलिक और एक लड़की है सोनीपत की रहने वाली जिनका नाम है सोनम। इन्होंने जो है वो कुश्ती के अंदर जो है कोटा, तो टोटल 12 खिलाड़ी हो गए जिन्होंने कोटा जो है अभी तक ओलंपिक का ले लिया है। और अगली बात इंपॉर्टेंट है कि जापान के अंदर होने वाले हैं, ठीक है ना, इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी के अध्यक्ष थॉमस बाक स्टेडियम की निगरानी करते हुए इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी इसे आयोजित करवाएगी जापान की राजधानी टोक्यो के अंदर। हेडक्वार्टर इस कमेटी का लुजाने स्विट्जरलैंड में है और इसकी स्थापना हुई थी 23 जून अठारह सौ चौरानवे को हुई थी। ये भी बात याद कर लेना आप लोग, ठीक है। haryana gk की क्विज भी ऐप पे हम लोग बहुत जल्द अपलोड कर देंगे, हमारी टेक्निकल टीम इस पे काम कर रही है प्यारे बच्चों, ठीक है। हाल ही में किस यूनिवर्सिटी की पूर्व छात्रा सोनल दहिया को ENBA गोल्ड अवार्ड मिला है? ENBA गोल्ड अवार्ड मिला है किसको? CDLU, MDU, GJU, HAU, मतलब कौन सी यूनिवर्सिटी की एक्स स्टूडेंट रह चुकी है? तो ये एक्स स्टूडेंट रही है प्यारे बच्चों आपकी GJU की, यानी कि Guru Jambheshwar university of science and technology, इसकी जो है ये एक्स स्टूडेंट हो चुकी है। इनको भी हाल ही में ENBA यानी कि exchange for media news broadcasting award, exchange for media news broadcasting award पिछले साल के अंदर सूरजकुंड मेले की बहुत बढ़िया तरीके से जो है इन्होंने ब्रॉडकास्टिंग जो की है या न्यूज को अच्छे से कवर किया और इसी वजह से जो है ना इनको अभी रिसेंटली जो है अवार्ड दिया गया है। ये याद कर लेना आप लोग अच्छे से सोनल दहिया को, ठीक है ना। आगे बढ़ते हैं, अगले क्वेश्चन की ओर जाते हैं। उससे पहले जीजेयू की स्थापना भी जिक्र कर लेना, 20 अक्टूबर उन्नीस सौ पचानवे को हुई है। अभी रिसेंटली अक्टूबर 2020 में इसके 25 साल या सिल्वर ईयर मनाए गए थे, सिल्वर जुबली के ईयर सेलिब्रेट किए गए थे। प्रोफेसर टंकेश्वर कुमार जो है इस यूनिवर्सिटी के वीसी हैं। किस भाषा को यूट्यूब डिजिटल प्लेटफॉर्म देने के लिए हरियाणा ने यूट्यूब चैनल शुरू किया है? किस भाषा को डिजिटल प्लेटफॉर्म देने के लिए हरियाणा ने जो है वो यूट्यूब चैनल शुरू किया है? और इस भाषा का नाम है संस्कृत भाषा। संस्कृत भाषा को डिजिटल प्लेटफॉर्म देने के लिए हरियाणा ने जो है वो यूट्यूब चैनल स्टार्ट किया है। बस इतनी सी बात याद रखना। इस अकादमी के निदेशक का नाम भी याद कर लेना, डॉक्टर दिनेश शास्त्री है। अगला सवाल हमारा क्या होगा, उससे पहले एक छोटा सा एमसीक्यू भी और आपका क्या रहेगा कि हरियाणा संस्कृत अकादमी की मासिक पत्रिका का नाम क्या है, इसका नाम क्या रहेगा, हरिप्रभा। इतना भी याद कर लेना आप लोग, ठीक है जी।
अगला सवाल हमारा क्या रहेगा? उस सवाल से पहले ये स्लाइड बहुत इंपॉर्टेंट है, इसका भी आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। कैसे इंपॉर्टेंट है? क्योंकि हरियाणा का संस्कृत साहित्य इंपॉर्टेंट है। यहां से आपसे एग्जाम में हरियाणा स्टैटिक जीके के एमसीक्यू निकलते हैं, पूछे गए एमसीक्यू हैं आज तक, वो भी आपको मैं शेयर करता हूं। जैसे महर्षि वेदव्यास है, इनके द्वारा महाभारत और गीता पुराण लिखा हुआ है। सत्यमेव, सत्यमेव वशिष्ठ है, ये जो है ये लिखा हुआ है आपका सत्यमेव वशिष्ठ द्वारा लिखा गया भाष्यम और विष्णु सहस्त्रम। आचार्य भगवान देव द्वारा महाभाष्यम, दयानंद लहरी, विरंजन नंद चरित्रम, ब्रह्मचार्य मृतम। स्वामी हरिदास द्वारा दादू मोर्द्य, पंडित माधवाचार्य शास्त्री कबीर चरित्रम, पंडित विद्याधर शास्त्री विवाह पद्धति, ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हुआ जी आपका। पंडित हरिपुण्य न्याय रतन चित्रबोधनी, पंडित विद्यानिधि श्री भगत फूल सिंह चरित्रम है, संक्षिप्त रामायण महाभारत है, इंपॉर्टेंट है। पंडित जयराम शास्त्री जोहार बसंत साम्राज्य, ये इंपॉर्टेंट है। महावीर मयूर, मयूराष्टक और सूर्यस्तक, पंडित छज्जूराम शास्त्री संस्कृत साहित्य, कुरुक्षेत्र अष्टकम, सुल्तान चरित्रम। तो ये थोड़े से इंपॉर्टेंट है, यहां से सवाल पूछे जा सकते हैं आपसे, इसका स्क्रीनशॉट रख लेना आप लोग, ठीक है डियर। अगला सवाल हमारा, हरियाणा में केंद्र की किस योजना को बढ़ावा देने के लिए हर एक जिले के एक एक उत्पाद की पहचान कर ली गई है? मतलब यूं समझिएगा, हर एक जिले की एक एक उत्पाद, मान लेते हैं किसी एक जिले में, कुरुक्षेत्र में मान लेते हैं आलू बहुत अच्छे से होता है, उस आलू की उत्पाद की पहचान कर ली गई और उसे अंतरराष्ट्रीय स्तर पे जो है पहचान दी जाएगी। इसीलिए एक योजना है, और याद योजना के लिए आपको याद रखना है कि एक जिला एक उत्पाद योजना, एक जिला एक उत्पाद योजना है। इस योजना के तहत जो है ना वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट के तहत हर एक जिले की एक एक उत्पाद का सिलेक्ट किया गया है। वैसे मैं आपको बता देता हूं, इसके अंदर हरियाणा के लिए जो है 188 करोड़ रुपए जारी किए हैं केंद्र सरकार ने इस योजना के लिए स्पेशली, और इसके तहत जो है इस योजना में टोटल 707 जिले टैग किए हैं पूरे भारत के, जिसमें से हरियाणा के तो 22 के 22 जिले जो है इसमें शामिल हो चुके हैं। जैसे हरियाणा के अंबाला जिले से प्याज होता है, भिवानी और फतेहाबाद से खट्टे फल, रोहतक चरखी दादरी फरीदाबाद से कद्दू, अंबा गुड़गांव का आंवला, हिसार और कैथल से दूध और दूध से बने उत्पाद, झज्जर के अमरूद, जींद का मुर्गी पालन, कुरुक्षेत्र का आलू, महेंद्रगढ़ और नारनौल का साइट्रस, नूह और पलवल का टमाटर और पंचकुला की अदरक, पानीपत की गाजर, रेवाड़ी की सरसों, सोनीपत के मटर, सिरसा के किन्नू, यमुनानगर का आम और ऐसे ऐसे जो है इनके वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट के तहत इन इनको शामिल किया गया है। भाई याद रखना है आप लोगों को, ठीक है, ताकि विदेशों में जो है इन प्रोडक्ट की अच्छी पहचान बन सके, क्षेत्र पे जो है लोकल क्षेत्र पे सीधा सीधा बेनिफिट मिल सके, ये भी याद करना आप लोग। और जो फॉरेन कॉर्पोरेशन डिपार्टमेंट है इसके एडवाइजर का नाम पवन चौधरी है, यहाँ पे भी ये भी याद रखना।
अगले क्वेश्चन की ओर जाते हैं हम लोग। तो हरियाणा सरकार यमुनानगर में मेडिकल कॉलेज का नाम किस सिख संत के नाम पे रखेगी? हरियाणा सरकार यमुनानगर में मेडिकल कॉलेज का नाम जो है एक सिख संत है जिनका नाम है गुरु, गुरु तेग बहादुर जी, ठीक है ना, सी ऑप्शन सही है। अभी एक मई को जो है इनका चार सौवां प्रकाश उत्सव मनाया गया है हरियाणा के अंदर, ठीक है। गुरु तेग बहादुर जी के नाम पे यमुनानगर के अंदर मेडिकल कॉलेज का नाम रखा जाएगा। गुरु तेग बहादुर जी सिखों के नौवें गुरु थे, याद रखिएगा। सिखों के टोटल दस गुरु हुए हैं। दस गुरुओं में से बात की जाए आपकी तो एक गुरु पांचवें गुरु गुरु अर्जुन देव जी और नौवें गुरु गुरु तेग बहादुर जी। इनको मुगलों द्वारा जो है वो यूं कहिएगा जागती का सामना करना पड़ा था। जहांगीर ने जो है गुरु अर्जुन देव जी को इस्लाम स्वीकार ना करने की वजह से मरवा दिया था और गुरु तेग बहादुर जी को इस्लाम स्वीकार न करने की वजह से औरंगजेब ने दिल्ली शीशगंज गुरुद्वारा या चांदनी चौक का जो क्षेत्र है वहां पे जो है इनका सर कटवा दिया था। तो ये पॉइंट भी आप लोग इंपॉर्टेंट है, याद कर सकते हो। और टोटल दस गुरु है। दस गुरुओं की बात कर रहे हो तो गुरु नानक देव जी है, अंगद देव जी है, गुरु अमरदास जी है, रामदास है, अर्जुन देव जी है, हरगोविंद है, हर राय है, हर किशन है, गुरु तेग बहादुर है, गुरु गोविंद सिंह जी है। इनको आप लोगों को याद रख लेना है यहां से प्यारे बच्चों, ठीक है। आप लोग जो है ना फटाफट फटाफट जो है ना ये इसके आंसर लिखते रहिएगा, बहुत प्यारा लगता है मुझे आंसर लिखते हो तो डिटेल में आंसर देते रहिएगा, कुछ चीजों को एक्स्ट्रा पता है, एक्स्ट्रा फैक्ट्स है, सारे लिखते रहिएगा, मजा आता है फिर ऐसे पढ़ के, है ना। चलो जी आगे बढ़ते हैं हम लोग। अगला क्वेश्चन हमारा क्या रहेगा, उससे पहले इसमें यमुनानगर का आप लोग जिक्र करते हैं तो यमुनानगर का जिक्र हुआ था ना इसमें। यमुनानगर का एक यहाँ पे ताजे वाला जगह है आपका जो कि हरियाणा का सबसे पूर्वी क्षेत्र पड़ता है, ये याद कर लेना आप लोग, ठीक है। उसके बाद में यमुनानगर शहर में चिट्टा मंदिर, गुरुद्वारा थड्डा साहिब, संतपुरा सतपुरा गुरुद्वारा, जंगली वाला माता जी का मंदिर है। इसके साथ बिलासपुर के पास पंचमुखी हनुमान जी का मंदिर प्रसिद्ध है, ठीक है। तो ये सारी चीजें याद रखनी है आप लोगों को यहाँ से। अगला क्वेश्चन क्या रहेगा हमारा कि हाल ही में हरियाणा के राज्यपाल ने किस किसे राज्य निर्वाचन आयुक्त के पद पे नियुक्त किया है? राज्य आयुक्त निर्वाचन आयुक्त के पद पे जो है किसे नियुक्त किया है अभी हाल ही में? तो इसका सही आंसर क्या रहेगा? इसका सही आंसर रहेगा जी आपका श्री धनपत सिंह, यानी कि ए ऑप्शन जो है इसका हमारा वो बिल्कुल ठीक रहेगा। तेरहवां क्वेश्चन हमारा चल रहा है, टोटल सैंतालीस क्वेश्चन है प्यारे बच्चों इसके अंदर, तो कोई ज्यादा दिक्कत वाली बात है नहीं, ठीक है ना। ये धनपत सिंह आपको फोटो में दिखाई दे रहे हैं। हरियाणा सरकार ने इस बार के स्वास्थ्य दिवस का थीम क्या रखा था? स्वास्थ्य दिवस प्यारे बच्चों हर साल जो है वो आपका बनाया जाता है। कब ये मनाया जाता है आपका? सात अप्रैल को। थैंक यू मोहित जी, ठीक है। सात अप्रैल को, सात अप्रैल उन्नीस सौ अड़तालीस को जो है ना डब्ल्यू एच ओ की स्थापना हुई थी, दुनिया भर में वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन की स्थापना हुई थी। और सात अप्रैल को, सात अप्रैल उन्नीस सौ पचास को जो है ना हम लोग इस तारीख से जो है वो स्वास्थ्य दिवस सेलिब्रेट करने लग गए। सात अप्रैल को विश्व स्वास्थ्य दिवस था। इस बार टीबी उन्मूलन यानी कि जो टीबी को हटाने के लिए, टीबी को खत्म करने के लिए यही थीम रखा गया था, याद रखिएगा जी। और टीबी डे हर साल मनाया जाता है, चौबीस मार्च को मनाया जाता है। और टीबी जो है वो फैलता किस वजह से? बैक्टीरिया, जिस बैक्टीरिया का नाम है माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरक्लोसिस, ठीक है। टीबी की खोज जो है सबसे पहले इस बैक्टीरिया की खोज की थी the institute of hygiene बर्लिन ने। रॉबर्ट कोच ने डिस्कवर किया था बेसिलस 1882 के अंदर, ठीक है जी, ये इंपॉर्टेंट है। और टीबी के लिए जो इंजेक्शन बचपन में लगता है उसका नाम बीसीजी इंजेक्शन है, इसको भी याद करना, जिसको हमारी बॉडी के लिम्फोसाइट और मोनोसाइट जो मेमोरी सेल या वैक्सीनेशन सेल है वो पहले से ही रिमेंबर कर लेती है, याद कर लेती है भाई। अगला सवाल हमारा क्या रहने वाला है? पानीपत में दसवें राष्ट्रीय थिएटर उत्सव, मतलब दसवां राष्ट्रीय थिएटर उत्सव जो है उस पर हरियाणा के किस कलाकार को लक्ष्मीचंद सम्मान से सम्मानित किया गया? तो लक्ष्मीचंद सम्मान से सम्मानित किया गया है हरियाणा के किस कलाकार को भी आपका, ठीक है। तो इसका सही आंसर क्या रहेगा आपका? इसका सही आंसर रहेगा गजेंद्र फोगाट, यानी कि बी ऑप्शन जो है इसका हमारा वो बिल्कुल ठीक रहेगा, गजेंद्र फोगाट। इस पॉइंट को भी आप लोग याद कर लेना जी, ठीक है, बहुत खूब बहुत खूब, ठीक है। और अगला सवाल हमारा क्या रहेगा, ठीक है, ये पानीपत के अंदर हुआ था ना, पानीपत के अंदर बहुत सारे मकबरे और दरगाह भी है आपकी, जैसे काबुली बाग है, सलारगंज गेट है, एक इंपॉर्टेंट है इब्राहिम लोदी का मकबरा, ये काफी बार एग्जाम में पूछा भी जाता है। हरियाणा सरकार ने हरियाणा के कितने जिलों में इलेक्ट्रिक बसों को चलाने की घोषणा की है? हरियाणा के कितने जिलों के अंदर इलेक्ट्रिक बसों के अंदर जो है वो चलाने की जो है वो घोषणा की है? कितने के अंदर भाई? चार है, पांच है, छह है, सात है, ये चार ऑप्शन आपके आगे है। और इसमें से सही आंसर क्या दे सकते हो प्यारे बच्चों आप लोग? इसमें से सही आंसर दे सकते हो पांच, बी ऑप्शन सही है। सर पांच जिले कौन कौन से हैं? तो पांच जिलों के अंदर एक जिला आता है करनाल आता है, दो नंबर पे आता है सोनीपत, तीन नंबर पे आता है पानीपत, चार नंबर पे आता है फरीदाबाद और पांच नंबर पे आता है जी गुरुग्राम। ये पांच ऐसे जिले हैं और इन पांच जिलों के अंदर जो है वो इलेक्ट्रिक बसों को चलाने की घोषणा की है। हालांकि हरियाणा सरकार का ये लक्ष्य है कि दो हज़ार उनतीस तक आते आते जो है वो हरियाणा राज्य के अंदर सभी जिलों के अंदर जो है वो गवर्नमेंट और प्राइवेट दोनों व्हीकलों को जो है वो इलेक्ट्रिक कर दिया जाएगा। इसके लिए चार जनवरी दो हज़ार इक्कीस को ही हरियाणा के अंदर इलेक्ट्रिक चार्जिंग व्हीकल स्टेशन का उद्घाटन भी हो गया है। हर तीन किलोमीटर पे इलेक्ट्रिक चार्जिंग व्हीकल जो इलेक्ट्रिक चार्जिंग व्हीकल स्टेशन बनाए जाएंगे और टोटल पाँच सौ के आसपास जो है electric charging vehicle station Haryana के अंदर बनाए जाएंगे। ये भी बात याद कर लेना। इस सभी लेक्चर्स का पीडीएफ प्यारे बच्चों आपको मिलेगा मेरे एप्लीकेशन पे। मेरी एप्लीकेशन का नाम है star iq education, ठीक है ना। Star iq education जो है मेरी एप्लीकेशन है, प्ले स्टोर पे जाइएगा और इस एप्लीकेशन पे आप लोगों को जो है इस लेक्चर का पीडीएफ मिल जाएगा बच्चा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं हम लोग। अगला क्वेश्चन है कि हाल ही में मुख्यमंत्री ने सीएसआर के कितने अहम प्रोजेक्ट का उद्घाटन किया है? सीएसआर के कितने अहम प्रोजेक्ट का उद्घाटन किया है? तो ये टोटल किए हैं चार का, यानी कि बी ऑप्शन जो है इसका हमारा वो बिल्कुल ठीक रहेगा। ये चार प्रोजेक्ट कौन है? एक तो है प्रोजेक्ट ई लक्ष्य वाहिनी, इसमें सौ से भी ज्यादा कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी की जाएगी, दस हजार स्टूडेंट को इसका लाभ मिलेगा, कॉमन सर्विस सेंटर्स के थ्रू जो है तैयारी करवाई जाएगी। अच्छा, उसके बाद की बात अगली की जाए हमारी, ठीक है, तो उसके बाद में कि तीन सौ तीस स्मार्ट क्लासरूम बनाए जाएंगे, जिससे एक सौ पैंसठ गवर्नमेंट स्कूलों के अंदर तीन सौ तीस स्मार्ट क्लासरूम एक सौ गवर्नमेंट स्कूलों के अंदर। सत्तर क्ला, स्मार्ट क्लासरूम बनाए जाएंगे, कहाँ कहाँ पे, गुरुग्राम और मेवात के अंदर। और के साथ में एक जो है ना फुली इक्विपमेंट या यूं कहेगा उस पर सारी हंड्रेड परसेंट ऑटोमेटिक एक एम्बुलेंस है वो भी जो है वो डोनेट की गई है। और ये डोनेट किसने की है आपको बता देता हूं मैं। ये डोनेट जो है वो की है आ, किसने की है, advance life support ambulance Jaison safety solution के द्वारा, ठीक है जी। हाँ, मेरा टेलीग्राम चैनल है डियर STARIQEducation, ठीक है, STARIQ education है। यहाँ पे जो है ना वो बहुत सारी किताबों के पीडीएफ पड़े हैं और सभी लेक्चर्स के अपडेट हैं। अगला क्वेश्चन हमारा क्या रहेगा? अगला क्वेश्चन हमारा है कि रिन्यू पावर प्राइवेट लिमिटेड द्वारा पवन और सौर ऊर्जा में कितने बिलियन डॉलर का निवेश होगा? पवन और सौर ऊर्जा के अंदर देखिएगा हो क्या रहा है, एट प्रेजेंट की सिचुएशन देखी जाए तो लोग जैसे कार्बन उत्सर्जन बहुत हो रहा है, मतलब अमेरिका चाइना को छोड़ दें तो फिर हमारा ही नंबर आता है कार्बन उत्सर्जन के अंदर, ठीक है, थैंक यू निशांत जी। तो उसके बाद में क्या है कि कार्बन उत्सर्जन हो रहा है तो जो ग्लोबल गैसेस है या ग्रीन हाउस गैसेस है वो बढ़ रही है, तो ग्लोबल वार्मिंग भी बहुत बढ़ रही है। तो रिन्यू पावर एक गुरुग्राम हरियाणा के अंदर इस कंपनी का हेडक्वार्टर है। इस कंपनी ने जो है ना वो इस प्राइवेट कंपनी ने जो है ना वो सौर ऊर्जा परियोजना यानी कि सोलर सिस्टम और के साथ में जो है वो विंड एनर्जी, इन दोनों को स्थापित करने के लिए नाइन बिलियन डॉलर का निवेश करने की जो है वो घोषणा की है। इस क्वेश्चन को ये याद रखिएगा आप लोग, ठीक है। अब थोड़ा सा ये देखिएगा आप लोग, नाइन बिलियन डॉलर का मतलब है सतासठ हजार एक सौ चौवन करोड़ रुपए इंडियन रुपीज की बात की जाए तो आपकी। इस चार्ट को देखिए, ये चार्ट थोड़ा सा आपको सिखाने की कोशिश कर रहा है क्या जी। ये आपको पूरा एक गोल गोल दायरा दिख रहा है, इसमें जो आपको ये ऑरेंज कलर दिख रहा है मेरे पीछे का छुपा हुआ, इसका इसका आंकड़ा है ये 69 परसेंटेज का, और ये आंकड़ा 69 परसेंटेज का किसका है, कोल का है। मतलब यूं समझिएगा कि कोयले से उत्सर्जन, कोयले जलाते हो आप लोग या एनर्जी के हिस्से में जो है ना वो उनहत्तर परसेंट जो है एनर्जी आप लोग कोयले से बनाते हो, और कोयले से एनर्जी बनाओगे तो पक्की बात है उत्सर्जन होगा, बहुत बुरी बात है ये तो। और तीन परसेंट आप एनर्जी बनाते हो न्यूक्लियर तरीके से, चार परसेंट आप बनाते हो गैस से, ग्यारह परसेंट आप बनाते हो हाइड्रो पावर पानी वगैरह से, ठीक है, और ग्यारह परसेंट आप बनाते हो रिन्यूएबल जिसमें सोलर एनर्जी आती है जिसके अंदर आपकी विंड एनर्जी आती है, और दो परसेंट जो है आपकी अदर है और बहुत सारे मिक्स से मेथड है इस वजह से ही, ठीक है। तो अब क्या बात है, रिन्यूएबल कंपनी ने ये कहा है कि हम लोग जो है ना ये उनहत्तर परसेंट वाला आंकड़ा जो है ना ये रिन्यूएबल पे लाना चाहते हैं, बस ऐसा करना चाहते हैं, ऐसा हमारा लक्ष्य है। दो हज़ार तीस तक हम कार्बन उत्सर्जन को कम कर देंगे, जीरो कर देंगे, ऐसी हमारी सोच है, ये याद कर लेना, ठीक है डियर। दस मई को प्यारे बच्चों जो है नेशनल करंट अफेयर का एक मैराथन जागरण होगा, शाम सात बजे से स्टार्ट होगा, याद रखिएगा। और पिछले पंद्रह सोलह महीने के नेशनल करंट अफेयर करवाऊंगा दस मई की शाम को सात बजे, ठीक है। STARIQ चैनल पे ज्वाइन कर लेना, उसका लिंक वगैरह आपको पहले ही दे दूंगा मैं आजकल में ही, मेरे star IQ education Telegram channel पे चले जाना आप, ठीक है।
रिन्यू पावर कंपनी, इसके अध्यक्ष का नाम सुमंत सिन्हा है और इसके हेडक्वार्टर कहाँ पे है? गुरुग्राम के अंदर पड़ता है। अगले सवाल की ओर चलिए आप लोग। तो टोक्यो ओलंपिक 2021 में हरियाणा की खिलाड़ी पहलवान अंशु मलिक ने टोक्यो ओलंपिक के लिए क्वालिफाई कर लिया। अंशु किस जिले की है? मैंने अभी थोड़ी देर पहले ही बता दिया था, अंशु जींद की रहने वाली है। फोटो में देख लीजिएगा, जींद जिले की निडानी गांव की रहने वाली है, ठीक है जी, जींद जिले के निडानी गांव की और सत्तावन किलोग्राम भार वर्ग में, ठीक है जी। और अगला सवाल भी कुछ इसी से रिलेटेड है कि सोनम मलिक ने भी क्वालिफाई कर लिया। ये सोनम मलिक सोनीपत की रहने वाली है, कितने किलोग्राम भार वर्ग में? बासठ किलोग्राम भार वर्ग में सोनम ने, ठीक है ना। ये अंशु है और ये सोनम है और इन्होंने बासठ किलोग्राम भार वर्ग में, ठीक है ना, इतना याद कर लेना। जो आपके सत्तावन किलोग्राम भार वर्ग में ये कौन है? ये तो आपकी अंशु है। और बासठ में कौन है? बासठ के अंदर जो है आपको याद रखना है सोनम है। अगला सवाल हमारा, फरीदाबाद में महानगर विकास प्राधिकरण यानी कि एफएमडीए की पहली मीटिंग में फरीदाबाद जिले की कितनी स्क्वायर किलोमीटर लंबी सीमा जिसमें ग्रामीण और शहरी क्षेत्र को एफएमडीए में शामिल कर लिया, ठीक है, तो एफएमडीए के अंदर जो है वो शामिल कर लिया और ये है सात सौ इकतालीस स्क्वायर किलोमीटर को शामिल कर लिया। और ये एफएमडीए की पहली बैठक हुई थी, इसमें कुछ मुख्य फैसले भी हुए, जैसे एक फैसला हुआ कि महीने में दो बार खाटू श्याम राजस्थान के लिए जो है फरीदाबाद से बस चला करेगी। दूसरी बात है कि नहर पार का क्षेत्र है वो ग्रेटर फरीदाबाद के नाम से जाना जाएगा। फरीदाबाद जिले की सात सौ इकतालीस स्क्वायर किलोमीटर लंबी सीमा को जो है वो फरीदाबाद महानगर विकास आपका प्राधिकरण है इसमें शामिल कर लिया गया। ऐसे ऐसी एक सेम बैठक गुरुग्राम के साथ भी हुई थी, ये आठवीं बैठक थी। हालांकि फरीदाबाद के साथ तो पहली हुई है, लेकिन गुरुग्राम वाली आठवीं बैठक थी। इसमें पूरे गुरुग्राम को सीसीटीवी सर्विलेंस के अंदर एंटर करना था। क्या मुझे आप सीसीटीवी का फुल फॉर्म बता सकते हो? सीसीटीवी का फुल फॉर्म बताना कमेंट के अंदर। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं हम लोग। अगर आप एचसीएस की तैयारी कर रहे हो तो आप star iq एप्लीकेशन पे जाना और एचसीएस की टेस्ट सीरीज आपको star iq एप्लीकेशन पे मिल जाएगी, वहां पे आप लोग इन आप टेस्ट सीरीज को जो है ज्वाइन कर सकते हो। हरियाणा कब से कब तक खेलो इंडिया यूथ गेम 2021 की मेजबानी करेगा? हरियाणा कब से कब तक जो है खेलो इंडिया यूथ गेम 2021 की मेजबानी करेगा? तो ये करेगा प्यारे बच्चों 21 नवंबर से लेके 5 दिसंबर के बीच में, ठीक है, यानी कि बी ऑप्शन जो है इसका हमारा वो बिल्कुल ठीक रहेगा। अच्छा, इसमें 25 प्रकार के खेलों को शामिल किया जाएगा, साढ़े आठ हजार प्रतिभागी जो है इसके अंदर हिस्सा लेने वाले हैं। पांच पारंपरिक खेल होंगे, एक आपका है गतका, दूसरा है काली आ, कलारी पटियू, तीसरा है थांगता, चौथा है मलखंब और पांचवा है योग। ये पांच प्रकार के खेल जो है ना इसके अंदर शामिल किए जाएंगे। इस बात को याद रखना आप लोग खेलो इंडिया यूथ गेम्स के अंदर। अगले सवाल की ओर चल पड़ते हैं हम लोग जी। खेलो इंडिया यूथ गेम के साथ किन खेलों का भी आयोजन होने वाला है? तो इन्हीं खेलो इंडिया यूथ गेम के साथ में जो है ब्रिक्स खेलों का भी आयोजन होगा। बी ऑप्शन बिल्कुल ठीक है। हाँ जी गरिमा बिल्कुल सही आंसर है, क्लोज सर्किट टेलीविजन होता है, ठीक है। और ब्रिक्स खेलों के आयोजन के लिए अभी रिसेंटली इनकी पहली मीटिंग ली गई थी, विजयवर्धन ने जो है ली थी। ये पॉइंट भी आप लोग याद कर लेना, ठीक है। हाँ बता तो दी यार, बच्चों ने बता रखी है क्लोज सर्किट टेलीविजन, सही बता रखी है फुल फॉर्म। हम्म आगे बढ़ते हैं हम लोग, ठीक है। अगला सवाल है कि खेलो इंडिया यूथ गेम 2021 के चौथे संस्करण का आयोजन कितने स्थानों पे किया जाएगा? तो इसका चौथा संस्करण है ये, क्योंकि पहला संस्करण कब हुआ था? 2018 में हुआ था, जिसमें हरियाणा नंबर वन पे आया था। दूसरा संस्करण हुआ था इसका कब हुआ था? 2019 के अंदर, जिसमें हरियाणा दूसरे नंबर पे था, पहला महाराष्ट्र था। तीसरा हुआ था 2020 के अंदर, ठीक है ना, इसमें भी हरियाणा दूसरे पे था, इसमें पहले नंबर पे महाराष्ट्र ही था। और चौथा अब जो है 2021 में होने वाला है, जिसमें ये पांच जगहों पे होगा। और ये पांच जगह कौन कौन सी है जी? एक तो पंचकुला, अंबाला, शाहाबाद, कुरुक्षेत्र का, दिल्ली हुआ और चंडीगढ़ हुआ। यहाँ पे 21 से 5 दिसंबर, 21 नवंबर से 5 दिसंबर के बीच में होगा। साढ़े आठ हजार के आसपास प्रतिभागी हिस्सा लेंगे। अगला क्वेश्चन हमारा क्या रहेगा जी कि भारत ने अल्माटी कजाकिस्तान में हुए एशियाई कुश्ती चैंपियनशिप 2021 में 14 पदक जीते हैं, इसमें हरियाणा ने कुल कितने स्वर्ण पदक जीते हैं? तो इसमें हरियाणा ने जो है ना कुल कितने स्वर्ण पदक जीते? हरियाणा देखो पांच में से जो है टोटल पांच पदक मिले हैं भारत को गोल्ड, पांच में से चार हरियाणा को ही मिल गए भाई, ठीक है। तो चार मिल गए जी। और चार देखो इसमें इस पूरे ओवरऑल गेम में ईरान और कजाकिस्तान नंबर वन पे है, बराबर बराबर मेडल मिले इनको। भारत तीसरे नंबर पे, टोटल 14 मेडल्स में पांच स्वर्ण और तीन रजत और छह कांस्य। और इसमें से देखिएगा आप लोग कि रवि दहिया ये हरियाणा के, विनेश फोगाट हरियाणा, अंशु मलिक हरियाणा की, सरिता मोर हरियाणा की, ये चार तो हरियाणा के गोल्ड हो गए। दिव्या काकरान ये यूपी की है, तो मतलब चार गोल्ड जो है वो हरियाणा को मिल गए, इंपॉर्टेंट बात है। बाकी भी हरियाणा को मिले हैं जैसे बजरंग पूनिया वगैरह, साक्षी मलिक भी है। अगला सवाल हमारा क्या रहेगा? अच्छा, विश्व कुश्ती जो है ना, संयुक्त विश्व कुश्ती है, इसके अध्यक्ष का नाम निनाद लोलोविक है और इसका हेडक्वार्टर है स्विट्जरलैंड के अंदर। भारत सरकार की मन की बात की तरह हरियाणा सरकार ने हाल ही में कौन सा प्रोजेक्ट, कौन सा कार्यक्रम शुरू किया है? तो हरियाणा सरकार ने, जैसे भारत सरकार की मन की बात है वैसे वैसे हरियाणा के अंदर हरियाणा की बात होने वाली है भाई, ठीक है। ये पता नहीं कहां कहां की बात करेंगे, ठीक है, करने दो इनको। हरियाणा के किस सहकारी चीनी मिल को गन्ना विकास में प्रथम पुरस्कार मिला है? गन्ना विकास में टेक्निकल एफिशिएंसी में कैथल को मिला, लेकिन गन्ना विकास के अंदर पहला पुरस्कार मिला है किसको जी? करनाल को मिला है। हरियाणा के सहकारिता मंत्री बनवारी लाल ने इसकी घोषणा की है। 27-28 मार्च 2021 को ये अवार्ड दिया गया, करनाल की मिला। और जो टेक्निकल एफिशिएंसी है उसके अंदर जो है आपका कैथल को प्रथम पुरस्कार या इस गन्ना के अंदर जो है दूसरा पुरस्कार मिला गन्ना विकास के अंदर। अमेरिका की प्रतिष्ठित बिजनेस मैगजीन, अमेरिका की एक बहुत ही फेमस मैगजीन है बिजनेस मैगजीन, जिसका नाम है फोर्ब्स। और फोर्ब्स ने एशिया के 30 साल के बिजनेस वर्ग में रेवाड़ी की किस बेटी को स्थान दिया है? तो रेवाड़ी की कौन सी बेटी को स्थान दिया है अभी? तो रेवाड़ी की बेटी का नाम है सौम्या यादव। इनकी एक एप्लीकेशन है जिसका नाम है उदय, ठीक है, उदय, उदय नाम की इन्होंने एक ऑनलाइन एप्लीकेशन स्टार्ट की, इसमें बच्चों को पढ़ाना शुरू किया और ये ऑनलाइन स्टार्टअप की वजह से जो है इनको अभी बिजनेस मैगजीन के अंदर नाम शामिल कर दिया गया इनका। पूर्व सांसद डॉक्टर सुधा यादव की बेटी है सौम्या, ये भी याद कर देना आप लोग, ठीक है।
अगला सवाल क्या रहेगा? अच्छा ये रेवाड़ी की है ना, तो रेवाड़ी को मैप में देखो, ये मैप में रेवाड़ी है। रेवाड़ी के प्रसिद्ध व्यक्तियों में नरेंद्र यादव है, हरियाणा के युवा माउंटेनर है। मुफ्ती निजामुद्दीन है, मुफ्ती निजामुद्दीन रेवाड़ी के कुतुबपुर के रहने वाले हैं। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में राजा राव तुलाराम की सेना में पलटन नंबर एक में एजुसेंट थे। अंग्रेजी सेना से लड़ते हुए नसीबपुर के युद्ध में सोलह नवंबर को ये वीरगति को प्राप्त हो गए थे। अच्छा, हेमू भी बहुत प्रसिद्ध है। हेमू के साथ में पंद्रह सौ छप्पन का अकबर के साथ में हेमू अकबर जो है ना पंद्रह सौ छप्पन का पानीपत का दूसरा युद्ध हुआ था, जिसमें हेमू जो है वो एक्सीडेंटली हार गया था। तो ये भी एक बहुत इंपॉर्टेंट सी बात है जो कि आपको याद रखनी है। अगला सवाल हमारा क्या रहने वाला है कि रक्षा अनुसंधान और विकास संगठन, जिसको आप डीआरडीओ कहते हैं, defence research development organisation DRDO ने हरियाणा के कितने जिलों के अंदर पाँच सौ बिस्तर वाले हॉस्पिटल खोलने की घोषणा की है? तो हरियाणा के दो जिलों के अंदर, दो जिले कौन कौन से हैं जी? एक तो जिला है बेटा आपका पानीपत है, ठीक है ना, पानीपत है, और दूसरा जिला कौन सा है? दूसरा जिला है हिसार। पानीपत का तो एक जटान गांव है जो कि पानीपत रिफाइनरी के पास ही पड़ता है, उसको सिलेक्ट ही कर लिया गया। हिसार वाले को खैर अभी सिलेक्ट नहीं किया गया, ठीक है। डीआरडीओ की बात करते हो तो डीआरडीओ की स्थापना हुई थी आपकी एक जनवरी को, ठीक है ना, एक जनवरी उन्नीस सौ अट्ठावन को जो है इसकी स्थापना हुई। इस करके आप लोग डीआरडीओ डे सेलिब्रेट करते हो एक जनवरी को। डीआरडीओ जो है, डीआरडीओ का हेडक्वार्टर कहां पे है? न्यू दिल्ली के अंदर डीआरडीओ का हेडक्वार्टर है। और डीआरडीओ के जो चेयरपर्सन है उनका नाम है जी सतीश रेड्डी है, ये भी पॉइंट आप लोग याद कर सकते हो यहां से। और डीआरडीओ का मोटो है बलस्य मूलम विज्ञानम, strengthen is is in origin of science, ये भी बात आप लोग याद कर सकते हैं यहाँ पे, ठीक है। आगे बढ़ते हैं हम लोग, और पानीपत के बारे में तो आप लोगों ने कई बार जिक्र कर ही लिया है, ठीक है जी। क्लास सही चल रही है ना, सही कुछ सब कुछ समझ आ रहा है ना बेटा आपका? स्पीड ज्यादा तो नहीं है ना, ज्यादा ज्यादा कम सही कुछ ठीक चल रहा है ना, बता देना। <coughs> सॉरी। तो क्वेश्चन हमारा अगला क्या रहता है जी? <clears throat> हाल ही में हरियाणा किस पर्वतारोही ने नेपाल की सबसे खतरनाक चोटी लोबुचे को फतेह किया है? ठीक है, तो इसका सही आंसर क्या रहेगा? लोबुचे को फतेह किया है किसने किया है? अभी नेपाल की बहुत ही खतरनाक चोटी है, और इसको फतेह किसने किया? अनिता कुंडू ने किया। सी ऑप्शन जो है इसका हमारा वो बिल्कुल ठीक रहेगा, सी ऑप्शन बिल्कुल ठीक रहेगा आपका। अनिता कुंडू आपको फोटो में वैसे भी दिखाई दे ही रही है, और इन्होंने जो है ना 6119 मीटर ऊंचा माउंट लोबुचे को लगातार 24 घंटे जो है ना आपका पढ़ा के, मतलब पढ़ा के नहीं, माफ करना, ठीक है ना, मेरे को तो पढ़ाई पढ़ाई याद आती है, लगातार 24 घंटे लगातार चढ़ाई करके जो इसको फतेह किया भाई। और ये इसके बाद में माउंट ल्होत्से की चढ़ाई पे निकलेगी, साढ़े आठ हजार या लगभग पिचासी सौ सोलह मीटर की जो है चढ़ाई पे चढ़ाई करने वाली है।
और इनके नाम पे काफी सारे जो है यूं कहिएगा टैग भी है, जैसे एग्जांपल से 18 मई 2013 को नेपाल के रास्ते से माउंट एवरेस्ट को फतेह किया, ठीक है। उसके बाद में 21 मई 2017 को चीन के रास्ते से एवरेस्ट फतेह कर दिया। 2018 में दुनिया की 7 सबसे ऊंची पर्वत चोटी है उनको भी इन्होंने फतेह किया था। <clears throat> और 2019 में ही माउंट मनसालू को, 2020 में इन्होंने उत्तराखंड के रुद्दूगेरा की 5800 मीटर ऊंची चढ़ाई को भी जो है वो भी याद कर देना जी। आगे बढ़ते हैं हम लोग। अगला हमारा क्वेश्चन क्या रहने वाला है कि हरियाणा के किस गांव की अंतर्राष्ट्रीय बॉक्सर पूनम पुनिया ने पोलैंड में वर्ल्ड यूथ बॉक्सिंग चैंपियनशिप में गोल्ड जीत लिया। वर्ल्ड यूथ बॉक्सिंग चैंपियनशिप में जो है ना वो गोल्ड जीत लिया। किसने जीता जी? ये कौन से गांव की है? कापड़ों की है, जटहेड़ी की है, फरीद की है, बुड़ाक की है। ये बुड़ाक गांव की रहने वाली है। बुड़ाक गांव पड़ता है हिसार में, इस बात को याद रख लेना आप लोग, 57 किलोग्राम भार वर्ग में। इसी से मैच खाता एक क्वेश्चन और भी है आपका कि हाल ही में किस गांव की किस जिले की विंका ने 60 किलोग्राम भार वर्ग में जो है ना वो पोलैंड में हुई जो है ना वो ए आई बी ए विश्व युवा युवा विश्व कप चैंपियनशिप में गोल्ड जीत लिया, ठीक है। तो इसका सही आंसर क्या रहेगा? ये रहने वाली है पानीपत की, विंका पानीपत की है जो आपको फोटो में दिखाई दे रही है, और ये इस टूर्नामेंट की बेस्ट बॉक्सर भी चुनी गई थी, ठीक है, 60 किलोग्राम भार वर्ग में। पानीपत को आप हैंडलूम का शहर तो बिल्कुल कहते ही कहते हैं। ए आई बी ए का हेडक्वार्टर कहाँ पे है? लुजाने स्विट्जरलैंड में है और इसकी स्थापना 1946 के अंदर हुई थी, ये बात भी आप याद रखना। हालांकि एक बेटी और भी है इसी टूर्नामेंट में, रोहतक की गीतिका गांव रिठाल की है, इन्होंने गीतिका नरवाल ने भी अवार्ड जीता है इसके अंदर, ठीक है, मतलब सॉरी गोल्ड अवार्ड जीता है, तो ये पॉइंट आप याद कर सकते हो। हरियाणा सरकार द्वारा शुरू की गई हरिहर योजना, इसके तहत लावारिस बच्चों को क्या लाभ मिलेगा? लावारिस बच्चों को इसमें क्या लाभ मिलेगा? निःशुल्क स्कूल और जो आपकी है उच्चतर शिक्षा, अनुकंपा के आधार पर रोजगार, मकान खरीदने के लिए एक बार ब्याज मुक्त ऋण, उपरोक्त सभी, यानी कि सारे के सारे काम है। मतलब अगर कोई बच्चा अनाथ है, उसके माँ बाप नहीं है, लावारिस है और उनको लावारिस घर है, सुधार गृह में वो रह रहा है, तो उनको फ्री में हायर एजुकेशन, कोई बिजनेस स्टार्टअप करना चाहते हैं तो एक बार बिना ब्याज के जो है वो लोन भी मिल जाएगा। हरियाणा की एकमात्र महिला जादूगर कौन है जिन्हें अमेरिका की आईबीएम संस्था ने मौका दिया है? अमेरिका की आईबीएम संस्था ने मौका दिया है, एकमात्र महिला जादूगर का नाम है, जादूगरनी कहूंगा, काइजा क्वीन इनका नाम है। काइजा क्वीन जो है वो भी याद कर लेना आप, ठीक है ना, बी ऑप्शन सही रहेगा। काइजा क्वीन ये भाई जादूगरनी है, ठीक है ना, और इनको जो है अंबाला की रहने वाली है, ये याद कर लेना। और अमेरिका की आईबीएम संस्था ने मौका दिया, ऑनलाइन तरीके से इनको कई सारे सर्टिफिकेट वगैरह मिले। अंबाला छावनी, अंबाला कैंट की रहने वाली है ये, ठीक है जी। और आईबीएम का फुल फॉर्म है इंटरनेशनल बिजनेस मशीन। आईबीएम के सीईओ का नाम अरविंद कृष्णा है। आईबीएम के फाउंडर का नाम भी आप याद कर सकते हो, फ्लिंट है। आईबीएम की स्थापना 16 जून 1911 को हुई। हेडक्वार्टर इसका न्यूयॉर्क अमेरिका के अंदर पड़ता है, ये भी याद कर देना आप लोग।
हाल ही में चौधरी चरण सिंह कृषि विश्वविद्यालय को कितने कॉपीराइट मिले हैं? तो चौधरी चरण सिंह कृषि विश्वविद्यालय को जो है ना वो कितने कॉपीराइट मिले हैं? तो ये चार कॉपीराइट मिले हैं। अभी रिसेंटली जो है ना वो तेईस तारीख को, तेईस अप्रैल को जो है ना, तेईस अप्रैल को हम लोगों ने वर्ल्ड बुक डे और world book and copyright day celebrate किया। क्या मुझ, क्या मुझे आप में से कोई ऐसा बच्चा है बता सकता है क्या? बताइएगा, या अब नहीं बता सकते तो ऑफलाइन कमेंट करके बताइएगा क्या कि 2021 वर्ल्ड बुक डे पे जो है वो किसे वर्ल्ड बुक कैपिटल, मतलब विश्व राजधानी, विश्व बुक कैपिटल किसे चुना गया है? जैसे पिछली बार कुआलालंपुर मलेशिया थी, तो इस बार 2021 में किसे चुना गया है? मैंने नेशनल करंट अफेयर में पढ़ाया था हालांकि इसे, लेकिन फिर मुझे आप बताइएगा, ठीक है प्यारे बच्चों। चार कॉपीराइट मिले, किसमें मिले ये? मैथमेटिक्स और स्टैटिक्स के अंदर मिले हैं, याद रखिएगा आप लोग, ठीक है। और बलदेव कंबोज इसी यूनिवर्सिटी के रिसेंटली जो है वो वीसी भी बने हैं, उस बात को भी आप याद कर सकते हो, ठीक है। पहली बार भारत में एक साइकिल नीति का मसौदा तैयार हुआ है, ठीक है, साइकिल नीति का मसौदा तैयार हुआ है, इसका मतलब क्या है कि साइकिल नीति बनाई गई है, ठीक है ना। ये तिब्लिस ठीक लिखा है, लेकिन ये कौन से देश की राजधानी है, एक बात ये भी बताओ मंजिल की चाहत आप साथ के साथ, ठीक है। तो साइकिल नीति का मसौदा तैयार किया है, तो देखो साइकिल नीति का मसौदे का मतलब क्या है, साइकिलिंग पॉलिसी। जैसे महिलाओं के लिए अलग से जो है एक पैनिक बटन बनाया जाएगा, जैसे गाड़ी बाइक का ट्रैक होता है वैसे साइकिल का अलग से ट्रैक बनाया जाएगा। तो ऐसे साइकिल के लिए स्पेशल एक पॉलिसी लाने वाला जो है ना वो आपका कौन सा रहने वाला है, कुआलालंपुर मलेशिया पिछले साल का था, इस बार का नहीं है भैया आपका, ठीक है ना। इस बार का हाँ तिब्लिस है, पर ये कौन से देश की राजधानी है तो बताओ ना आप लोग। जॉर्जिया, हाँ जी बिल्कुल ठीक, डन, आप सही आंसर रहा आपका, और इसका सही आंसर चंडीगढ़ है आपका इस क्वेश्चन का, B option is the right answer. और अच्छी बात है आप लोग पढ़ते हो, बड़ी अच्छी बात है। तिब्लिस और ठीक है जी जॉर्जिया, चंडीगढ़ हो गया जी। चंडीगढ़ में साइकिलिंग नीति तैयार की गई है, चंडीगढ़ स्मार्ट सिटी लिमिटेड द्वारा तैयार की गई है, पर्यावरण को अनुकूल रखने के लिए चौबीस गुणा सात घंटे जो है ना इसके ऊपर सीसीटीवी निगरानी होगी, विकलांग लोगों को जो है अलग से प्रोटेक्शन दी जाएगी, महिलाओं के लिए पैनिक बटन वगैरह लगाए जाएंगे, ये बात है आपकी। HSIIDC ने फरीदाबाद में व्यापार और निवेश के लिए किसके साथ एक समझौता ज्ञापन पे हस्ताक्षर किया है? अभी recently HSIIDC signed a memorandum of understanding with whom for trade and investment in Faridabad. Trade and investment Faridabad के अंदर जो है ना WTC के साथ में एक समझौता किया है, वर्ल्ड ट्रेड सेंटर के साथ में, ये भी बात आप याद कर लेना जी, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। अच्छा, HSIIDC का हेडक्वार्टर पंचकुला में है, इसके एमडी का नाम अनुराग अग्रवाल है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने राष्ट्रीय पंचायती राज दिवस पे हरियाणा के कितने जिलों की पंचायतों को राष्ट्रीय स्तर के पुरस्कारों से सम्मानित करने की घोषणा की है। तो राष्ट्रीय स्तर के पुरस्कारों से सम्मानित करने की घोषणा की है कितने जिलों को? पांच को, सात को, आठ को, नौ को। तो इसका सही आंसर रहेगा सात जिलों को, बी ऑप्शन सही है। और ये सात जिले जो है ना, इनको पुरस्कार मिलेगा। और सात जिले कौन कौन से हैं जी? एक तो आपका मतलब सात जिलों के ग्राम पंचायत है, गुरुग्राम जिले के पटौदी खंड है, कैथल का सीवन खंड है, रोहतक का गांव कहानौर की पंचायत है, सोनीपत की गांव शामड़ी लोहचब है और फरीदाबाद की नरियाला की पंचायत है। इनको दीनदयाल उपाध्याय पंचायत सशक्तिकरण पुरस्कार से जो है वो सम्मानित किया गया है। ये पॉइंट भी आप लोग याद कर लेना। और हरियाणा राज्य में 26 जनवरी 2020 को करनाल जिले का सिरसी गांव पहला लाल डोरा मुक्त गांव बना था और इसी वजह से हरियाणा में 24 अप्रैल 2020 को स्वामित्व योजना शुरू की गई, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने शुरू की और उस योजना को पूरे देश भर में लागू किया गया, हरियाणा राज्य को मॉडल राज्य मान के। ठीक है, आगे बात है आपका अगला क्वेश्चन हमारा रहेगा कि हरियाणा संस्कृत अकादमी ने किसे संस्कृत साहित्य अलंकार सम्मान से के लिए चुना है। ये क्वेश्चन बड़े इंपॉर्टेंट है, आने वाले चार पांच क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है इसके। संस्कृत अकादमी के जो है साहित्य, संस्कृत साहित्य अलंकार ये दिया गया है doctor Ved Prakash Upadhyay, doctor Jagdish Prasad Semwal. D option जो है इसका हमारा बिल्कुल ठीक रहने वाला है। देखो 2017 और 18 के लिए संस्कृत साहित्य अकादमी ने पुरस्कारों की घोषणा की है। ठीक है, इसके अकादमी के निदेशक का नाम है डॉक्टर दिनेश शास्त्री है, याद रखिएगा। 2017 के लिए तो मिला डॉक्टर वेद प्रकाश उपाध्याय जो कि चंडीगढ़ से है। 2018 के लिए मिला डॉक्टर जगदीश प्रसाद सेमवाल जो कि जीरकपुर से है, याद रखिएगा आप। अगली बात, हरियाणा संस्कृत गौरव सम्मान के लिए किसे चुना गया है? तो हरियाणा संस्कृत गौरव सम्मान के लिए चुना गया डॉक्टर विक्रम कुमार विवेकी को और डॉक्टर मिथिलेश शर्मा को। डी ऑप्शन जो है इसका हमारा जो है वो बिल्कुल ठीक रहने वाला है। 2017 के लिए जो है गुरुग्राम के हरि सिंह शास्त्री और 2018 के डॉक्टर विक्रम कुमार विवेकी पंचकुला। महर्षि वाल्मीकि सम्मान के लिए किसे चुना गया है? महर्षि वाल्मीकि सम्मान के लिए चुना गया है रेशमानंद शर्मा को और डॉक्टर नरेश कुमार बत्रा को। बी और सी ऑप्शन जो है इसका ठीक रहेगा हमारा। 2017 के लिए रेशमानंद शर्मा को और 2018 के लिए नरेश कुमार बत्रा अंबाला से जो है जिनका चयन हुआ है भैया आपका, ठीक है। और आचार्य स्थाणुदत्त सम्मान के लिए किसे चुना गया है? आचार्य स्थाणुदत्त के लिए 2017 के लिए डॉक्टर सुरेंद्र मोहन मिश्र जो कि कुरुक्षेत्र के हैं और 2018 के लिए मिथिलेश शर्मा जो कि हिसार से हैं। महर्षि वेदव्यास सम्मान के लिए 2017 के लिए आचार्य सज्जन कुमार शर्मा जो कि चरखी दादरी और 2018 के लिए प्रोफेसर ललित कुमार गौड़ जो कि कुरुक्षेत्र के हैं। हाल ही में किसे पद्म विद्या पुरस्कार के लिए चुना गया है? पद्म विद्या पुरस्कार के लिए चुना गया है, किसे चुना गया है? डॉक्टर जोगेंद्र कुमार को। ए ऑप्शन जो है इसका हमारा वो बिल्कुल ठीक रहेगा, डॉक्टर जोगेंद्र कुमार को चुना गया है जी आपका पद्म विद्या पुरस्कार हेतु 2018 के लिए। भिवानी के डॉक्टर जोगेंद्र कुमार को इनकी किताब जीवन सोरथम के लिए चुना गया है।
नाटक विद्या पुरस्कार के लिए किसे चुना गया? नाटक विद्या पुरस्कार के लिए किसे चुना गया भाई आपका? तो डॉक्टर धर्मवीर कुंडू ऑप्शन है, डॉक्टर चितरंजन सिंह दयाल कौशल है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर ये दोनों ही रहेंगे, ठीक है। 2017 के लिए डॉक्टर चितरंजन दयाल सिंह कौशल, जिनकी किताब है प्रयोग पंचकम। 2018 के लिए धर्मवीर सिंह कुंडू, इनकी किताब है पंडित दीनदयाल चरित्रम, इनके लिए जो है इन्हें चुना गया है किस अवार्ड के लिए? नाटक विद्या अवार्ड के लिए। एकांगी संग्रह अनुवाद नाटक, एकांगी संग्रह अनुवाद नाटक 2017 के लिए हिसार की पार्वती शर्मा की किताब शौर्यगाथा। 2018 के लिए हिसार के सुशील कुमार शास्त्री की किताब है वृक्षनाथ पितामह सुरक्षित है, इसके लिए चुना गया है। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन चल रहे हैं, इनके तीन तीन बार लिखोगे कॉपी पे तो याद होगा आपको। कौन सा राज्य फसल भुगतान करने में देश भर में एक मॉडल राज्य बन गया है? फसल भुगतान मतलब आपने फसल को मंडी में लेके गए और जे फार्म कटने के बाद में 48 घंटे के भीतर आपके अकाउंट में पैसे आ जाएंगे। अगर पैसे नहीं आ रहे हैं, अगर नहीं पैसे आ जाएंगे तो यही बात है आपकी, अनुज मैं ब्लॉक कर दूंगा डियर, ठीक है डियर। तो ये जानू और जानूड़ी आपकी एक मिनट में निकल जाएगी बेटा, ठीक है, पल भर ही लगेगी आपको, ठीक है। मैं बोल दूंगा तेरे को जानू बेटा फिर, है इसके बाद एक कमेंट और करियो तू, और मैं तेरे को देखा ब्लॉक कैसे करते हैं, ठीक है। कौन सा राज्य फसल भुगतान में, तो फसल भुगतान में मॉडल राज्य अपना हरियाणा राज्य ही बना है, ठीक है ना। तो इस पॉइंट को आप लोगों को याद कर लेना है यहाँ से। बी ऑप्शन जो है इसका हमारा वो बिल्कुल ठीक रहने वाला है। और अगर मान लेते हैं कि 48 घंटे के अंदर खाते में पैसे नहीं आते हैं, ठीक है, तो खाते में पैसे नहीं आते हैं तो सरकार क्या करेगी, 9% की ब्याज दर से भुगतान भी करने वाली है। ये पॉइंट भी आप लोग याद कर लेना जी। अगले सवाल की ओर चलने वाले हैं। तो हाल ही में किसके द्वारा किए गए ट्रायल में यह साबित हुआ है भाई आपका, ठीक है, आ, कि नीम की गोली कोरोना संक्रमण के खतरे को 55% तक कम कर सकती है। ये तो चलो बात होगी साधारण, लेकिन दूसरी और इंपॉर्टेंट बात है किसे अंतरराष्ट्रीय मेडिकल, जिसे अंतरराष्ट्रीय medical journal alternative therapy in health and medicine में जगह मिली, तो करके इस क्वेश्चन की थोड़ी सी वैल्यू बढ़ गई और क्वेश्चन की बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंस हो गई है भाई आपकी, कि अंतरराष्ट्रीय journal alternative therapy in health and medicine में जिसे जगह मिली है, ठीक है ना। तो इसका सही आंसर क्या रहेगा? इसका सही आंसर रहेगा भैया आपका ESIC medical college, all India institute of Ayurveda, Nisarga biotech private limited और उपरोक्त सभी। डी ऑप्शन जो है इसका सही आएगा। एक मिनट बेटा अभी करता हूं ब्लॉक, रुको मैं बोलता हूं तेरे को जानू, रुक। हम्म, चलो जी अब आगे बढ़ते हैं हम लोग, ठीक है जी। अगला क्वेश्चन हमारा क्या रहेगा? हम्म, कर दिया ब्लॉक।
ना आपने ब्लॉक कर। देखो मुझे केवल और केवल मेरे star iq पे वही बच्चे चाहिए जो बच्चे केवल पढ़ने वाले हैं। एक भी बात आलतू फालतू इधर की उधर की बातें करता है मैं उसे एक पल भर लगाता हूं ब्लॉक करते हुए। देखो ऐसी जरूरत ही क्या, ऐसे व्यूअर की क्या जरूरत है। मतलब व्यूअर्स वो रहे ना जो पढ़ने वाले हैं, जिनको वाकई जरूरत है पढ़ाई की। रात रात भर मेहनत कर रहा हूं यार, मेरे को किसी ने पैसे थोड़ी ना दे रखे हैं कि मैं मेहनत कर रहा हूं इस चीज के लिए। मैं मेहनत कर रहा हूं पढ़ने वाले बच्चों के लिए तो कर रहा हूं ना, कि आप लोग पढ़े पढ़ रहे हैं। रात को बारह बजे मैं तो सो सकता था, कल पूरी रात पढ़ा रहा था, अब भी मैं पढ़ा रहा हूँ, चाहता तो मैं सो सकता था, लेकिन मैं क्यों नहीं सो रहा? क्योंकि आप लोग अपने टीचर को देख के आगे बढ़ा करते हैं। आप किसी को अपने जिंदगी में आइडियल मानते हैं तो आपके अध्यापक होते हैं वो, और आप अपने अध्यापकों को आइडियल मानते हैं तो कि देखते हैं कि मेरे गुरुजी ऐसा कर रहे हैं तो मेरे को भी मेहनत करनी चाहिए, इसी वजह से मैं ये मेहनत कर रहा हूं। तकलीफ मुझे भी होती है, नींद मुझे भी आती है, लेकिन मैं मेहनत इसलिए कर रहा हूं कि आप लोग हमारा अनुसरण करके आप अपने जीवन में कामयाब होएं, आगे बढ़ें। तो पढ़ने वाले बच्चे यहाँ पे आए, अदब की महफिल है, नहीं पढ़ना तो देखो क्या फायदा है इस, का इस चीज का, इसका कोई बेनिफिट नहीं है। तो अच्छे से आप लोग पढ़ाई करिए, दिल से मेहनत करके करिएगा और एक, एक दिन अच्छा अपने माँ बाप का नाम ऊपर करिएगा, हमारा नाम रोशन करिएगा, तब तो देखो अच्छा लगेगा। भले ही हम लोग एक दूसरे से मिले नहीं है, लेकिन फिर भी अगर आप एक अच्छे विद्यार्थी हैं, एक अच्छे शिष्य हैं, तो आपका और मेरा जुड़ाव हमेशा रहेगा, बना रहेगा, इसमें कोई शंका भी नहीं है डियर, ठीक है। तो हंसते मुस्कुराते रहें, पढ़ाई करते रहें, अपना आ, जो है अपने पढ़ाई को एलिब्रेट करें, ज्ञान लेते रहें, चीजें सीखते रहें, तो ज्यादा मजा आएगा बेटा। तो देखो मैं आगे आता हूं, इसका सही आंसर है कि अंतर्राष्ट्रीय medical journal alternative therapy in health and medicine में जगह मिली है। इसका सही आंसर तो डी हो ही गया आपका, ठीक है ना। मेक इन इंडिया के तहत एक बड़ी उपलब्धि ये मानी जा सकती है आपकी, ठीक है जी। चलो जी, इस बात को आप याद कर लेना यहां से, और ये अपने तरह का एक बहुत ही यूनिक सा आपका है। ईएसआईसी मेडिकल कॉलेज, इसकी स्थापना 2015 में हुई थी, फरीदाबाद में पड़ता है ये। वी डेयर टू केयर इसका मोटो है। अखिल भारतीय आयुर्वेद संस्थान है, इसका स्थापना 10 अक्टूबर 2015 को हुई। प्रोफेसर तनुजा जो है इसके अध्यक्ष है, और के साथ में एक डिपार्टमेंट बायोटेक भी है, इसकी स्थापना 1998 को हुई थी आपकी, ठीक है। उसके बाद में अगला क्वेश्चन है, हिसार के हिसार से कहां तक के लिए पहली बार समर शेड्यूल्ड फ्लाइट जारी की गई है? देखो एयर टैक्सी सेवा झज्जर के कैप्टन वरुण सुहाग ने हरियाणा के हिसार से 14 जनवरी को शुरू कर दी थी, ठीक है। लेकिन इसके लिए पहली बार जो है वो शेड्यूल जारी किया गया है। चंडीगढ़, देहरादून, धर्मशाला, इन सभी के लिए डी ऑप्शन जो है इसका हमारा वो बिल्कुल ठीक रहने वाला है। ये पहली बार DGCA general of civil aviation department ने शेड्यूल जारी किया है। ये शेड्यूल 30 सितंबर तक लागू रहने वाला है, ठीक है ना। और ये जो है ना इस पे शेड्यूल क्या क्या है, ये वाला शेड्यूल है, इसका आप स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो, ठीक है ना। तो ये बात जो अच्छे से याद कर लेना जी आप लोग।
और हिसार की स्थापना तो फिरोज शाह तुगलक ने की थी तेरह सौ चौवन में। हिसार का मतलब किला होता है, हिसार शब्द फारसी का है भाई आपका, ठीक है। और हिसार में राखी गढ़ी भी है, अग्रोहा भी है, ये भी पॉइंट याद कर सकते हो। हरियाणा में कोविड के बेहद गंभीर मरीजों को कौन सा इंजेक्शन लगाने के लिए मेडिकल बोर्ड बनाया जाएगा? कोविड के बेहद गंभीर मरीजों को जो है भाई रेमडेसिविर का इंजेक्शन तो मिल नहीं रहा है, इसलिए टोसिलिजुमाब का इंजेक्शन लगाने की घोषणा हुई है। ये वैसे हार्ट पेशेंट को लगाया जाता है। इसके पास हरियाणा के पास में इसकी एक सौ साठ डोज मौजूद है। इसको बनाने वाली कंपनी जो है वो है सिप्ला, जिस कंपनी का हेडक्वार्टर मुंबई में है। उन्नीस सौ तिरपन में इसकी स्थापना हुई। उमंग वोहरा जो है इसके सीईओ है, याद रखिएगा। अगला और लास्ट क्वेश्चन है प्यारे बच्चों इस सेशन का आपका कि हाल ही में हरियाणा के गृह विभाग के अतिरिक्त मुख्य सचिव राजीव अरोड़ा ने कितने जिलों में जेल रेडियो का ऑनलाइन उद्घाटन किया है? हरियाणा के अंदर पहला जेल रेडियो तिनका तिनका फाउंडेशन द्वारा वर्तिका नंदा जो उसकी अध्यक्ष है तिनका तिनका फाउंडेशन की, उनके द्वारा शुरू किया गया। और ये कहां पे शुरू किया गया? सबसे पहला पानीपत के अंदर खुला था, याद रखिएगा। दूसरा जो है वो कहां पे खुला था आपका? पानीपत के बाद में दूसरा खुला था आपका फरीदाबाद के अंदर, ठीक है ना, फरीदाबाद के अंदर। और तीसरा कहां खुला था? तीसरा खुला था अंबाला के अंदर, ठीक है ना, अंबाला के अंदर। और यहाँ पे अभी रिसेंटली राजीव अरोड़ा ने ऑनलाइन तरीके से जो है कितने जिलों के अंदर किया? अभी चार जिले। चार जिले कौन कौन से? एक तो करनाल है, एक आपका रोहतक है, गुरुग्राम है और एक हिसार है, इनके अंदर किया है। इस पॉइंट को आप याद कर लेना, राजीव अरोड़ा जो कि आईएएस अधिकारी हैं जी। तो चलो प्यारे बच्चों, इसी के साथ में ये सेशन तो प्यारे बच्चों आपका एंड हो गया है, ठीक है। कैसा लगा आपको ये सेशन बताइएगा आप लोग मुझे कमेंट में। अगर आप लोगों ने कल के बारह घंटे वाला सेशन नहीं देखा है तो देखिएगा, और उस सेशन के भी नीचे कमेंट में लिख के बताइएगा कि आपको वो सेशन कैसा लगा, और इस सेशन के भी एंड में मुझे आप ऑफलाइन कमेंट करके बताइएगा कि सेशन आपको कैसा लगा, क्या चीज आपको अच्छी लगी। Thank you so much. मेरी उम्मीद है कि मैं आप लोगों को बहुत जल्द ही जो है अच्छी अच्छी चीजें लेके आऊंगा। एससीएस के लिए पोस्टपोन नहीं हुआ है अभी तक, लेकिन आगे पोस्टपोन वगैरह की इस पे एक सेपरेट वीडियो मैं जल्दी आपको एक दो दिन में दे दूंगा डियर, ठीक है। तो चलो हंसते मुस्कुराते रहना, और कल की क्लास सुबह हरियाणा करंट अफेयर की लाइव होने वाली है, उसको आप जरूर देख लेना भाई, ठीक है ना। टेलीग्राम पे उसका टाइम शेयर कर दूंगा, छह या छह बजे कर दूं क्या सुबह, या सात बजे करूं लाइव, बताओ। सुबह छह बजे लाइव करूं हरियाणा करंट अफेयर या सात बजे करूं, बताना जल्दी से। हम्म, कल सुबह छह बजे Haryana current affair daily live पढ़ने वाले हैं, छह बजे लाइव करूं या सात बजे लाइव करूं बताओ। जो कहोगे वही टाइम आपको मैं लाइव कर दूंगा उस क्लास का, ठीक है। साढ़े छः, सात, छः और छः, छः, सात, चलो सात बजे कर लेता हूं, ठीक है।
ठीक है, पाँच तो नहीं, सात बजे, चलो ठीक है, कल सुबह सात बजे आपको लाइव मिलने की कोशिश करता हूं मैं, ठीक है, विल ट्राई। चलो ठीक है बेटा, थैंक यू, हंसते मुस्कुराते रहना, bye bye, take care, good night, अपना ख्याल रखना, बीमारी बड़ी खतरनाक वाली चल रही है, ठीक है, ध्यान रखोगे तो मजा आएगा।